ये कुछ लाइन मेरे दुश्मनों के लिए है कि तुम शेर की खाल में भी कुत्ते हो, तुम क्या दहाड़ लोगे? और ये खड़ा तुम्हारे सामने तुम्हारा बाप, बताओ क्या उखाड़ लोगे?
Hello guys, आज का video बहुत ही ज़्यादा कमाल का होने वाला है। गाइस, जैसा कि आपने अभी video के स्टार्टिंग में जिस attitude status video को देखा, दोस्तों आज मैं आपको कुछ इस तरह की attitude status video बनाकर सिखाने वाला हूं। और दोस्तों आप यहां पर अपने खुद के फोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस video बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग भी अपने खुद के फोटो से कुछ इस तरह का स्टेटस video बनाना चाहते हैं तो आप लोग देख, देखते रहिए इस video को एंड तक बिना स्किप किए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, क्योंकि दोस्तों मैं अपने चैनल पर ऐसे video लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। गाइस आपको इस video को डिस्क्रिप्शन में kinemaster app की लिंक मिल जाएगी, तो आपको लिंक पर क्लिक करके kinemaster app को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड होने के बाद kinemaster app को ओपन करना है। kinemaster app ओपन करते ही गाइस आपके सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको video को बनाने के लिए स्पेशल ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद यहाँ से गाइस आपको नाइन एस सिक्सटी की साइज को सिलेक्ट करना है। गाइस आपको लेफ्ट साइड में सेटिंग वाला आइकन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। एडिटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है फिल स्क्रीन, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसको डन कर देना है। मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही गाइस आपके मोबाइल की गैलरी ओपन हो जाएगी। तो गाइस यहाँ से आपको उस फोटो के वॉलपेपर को सिलेक्ट करना है जिस पर भी आप video को बनाना चाहते हैं। गाइस यहाँ से हम इस वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने वॉलपेपर को सिलेक्ट कर लिया है। गाइस आपको वॉलपेपर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इसकी लेंथ को थोड़ा सा लंबा कर देना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है, फर्स्ट पोजीशन पर आ जाना है। गाइस आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल रहा है पेन एंड जूम वाला, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक गाइस आपको नीचे वाले बॉक्स पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद गाइस आपको वॉलपेपर को इस तरह से जूम करना है। इस तरह से आपको वॉलपेपर को जूम करना है। यहाँ से गाइस आपको इसको डन कर देना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारा वॉलपेपर कुछ इस तरह से यहाँ पर सेट हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा वॉलपेपर धीरे धीरे जूम होता जा रहा है। तो इस तरह से आपको वॉलपेपर को सेट कर लेना है। सेट होने के बाद गाइस आपको लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसमें एक lyrics video को इसमें सेलेक्ट करना है। गाइस इस video को बनाने में जो भी वीडियो इफेक्ट साउंड यूज हो गया आपको उन सभी का लिंक इस video को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आपको लिंक पर क्लिक करके सभी effect video और साउंड को डाउनलोड कर लेना है। इस तरह से गाइस आपको lyrics video को इसमें सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको नीचे साइड में इसको अच्छे से लगा देना है। इस तरह से गाइस आपको नीचे साइड में अच्छे से इसको लगा देना है। यहाँ से गाइस आपको नीचे चले जाना है। नीचे एक ऑप्शन मिलेगा ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद गाइस आपको स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको इसको डन करना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी video कुछ इस तरह से यहाँ पर एडिट हो जाएगी।
अब गाइस आपको लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसमें एक sado png इमेज को सिलेक्ट करना है। इस तरह से गाइस आपको sado png इमेज को इसमें सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इसको खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा देना है। गाइस आपको राइट साइड में थ्री डॉट वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको सेंड टू बैक पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी png shadow इमेज कुछ इस तरह से लग जाएगी। आपको इमेज की लेयर को खींचकर video को लेयर के बराबर कर देना है इस तरह से। यहाँ से आपको इसको डन कर देना है। फर्स्ट पोजीशन पर आ जाना है। अब गाइस आपको फिर से लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से गाइस आपको इसमें एक effect video को सिलेक्ट करना है। इस तरह से गाइस आपको effect video को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट होने के बाद आपको इसको खींचकर फुल स्क्रीन में इस तरह से लगा लगा लेना है। यहाँ से गाइस आपको नीचे चले जाना है। नीचे का ऑप्शन मिलेगा ब्लेंडिंग, इस पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद गाइस आपको इस स्क्रीन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ से आपको इसको डन कर देना है। गाइस आपको लास्ट बार लेयर पर क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद मीडिया पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको इसमें एक boder line को सिलेक्ट करना है। इस तरह से गाइस आपको boder line को सिलेक्ट करना है। गाइस आपको एक बॉक्स वाला ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक कर दिया आपकी boder line फुल स्क्रीन में लग जाएगी। आपको boder line की लेयर को खींचकर video को लेयर के बराबर कर देना है। तो गाइस आप देख सकते हैं हमारी वीडियो पूरी तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है। अब गाइस हम video को चलाकर देखेंगे।
ये कुछ लाइन मेरे दुश्मनों के लिए।
गाइस आप देख सकते हैं हमारी video कितने अमेजिंग तरह से यहाँ पर एडिट हो चुकी है।
शेर की खाल में।
अब गाइस आपको इस video को सेव करना है। सेव करने के लिए आपको ऊपर एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक होने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है एक्सपोर्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपकी video डाउनलोड होने लगेगी। तो दोस्तों आप इसी तरह से अपनी फोटो लगाकर या किसी वॉलपेपर को लगाकर attitude status video बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको video बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।